क्वेश्चन है, आदम का पुल किन दो देशों के बीच स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है आदम का पुल। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? तो विलियम हार्वे ने किया था सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन। नेक्स्ट है, अवध में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो बाबा रामचंद्र ने किया था अवध में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक साल सात अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, महिला स्वयं सिद्धा योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? तो वर्ष 2001 के अंदर प्रारंभ की गई थी महिला स्वयं सिद्धा योजना। नेक्स्ट है, मद्रास में अंग्रेजों द्वारा स्थापित किला क्या कहलाता है? तो इसे कोर्ट सेंट जॉर्ज कहते हैं, जो कि अंग्रेजों के द्वारा स्थापित किला है। नेक्स्ट है, संविधान का व्याख्याकार और संरक्षक किसे कहा जाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय को कहा जाता है संविधान का व्याख्याकार और संरक्षक। नेक्स्ट है, उत्तरी भारत में भूमि कर व्यवस्था का प्रवर्तक किसे माना जाता है? तो मार्टिन बर्ड को माना जाता है भूमि कर व्यवस्था का प्रवर्तक उत्तरी भारत में। नेक्स्ट है, विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व होम्योपैथी दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में कितने उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो दो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में। क्वेश्चन है, किस मिट्टी को कपास मिट्टी कहा जाता है? तो जो काली मिट्टी होती है उसे कपास मिट्टी भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, ट्राईनाइट्रो टोलविन का सर्वाधिक प्रयोग किस कार्य में किया जाता है? तो विस्फोट कार्यों में किया जाता है ट्राईनाइट्रो टोलविन का उपयोग। नेक्स्ट है, किस डिस्पैच को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो वुड डिस्पैच को कहा जाता है भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 अप्रैल को मनाया जाता है राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस के रूप में। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो आर के षणमुखम शेट्टी ने पेश किया था स्वतंत्र भारत का पहला बजट।
नेक्स्ट है, रिएक्टर पैमाने पर सामान्यतः कितने माप से अधिक तीव्रता वाले भूकंप काफ़ी विनाशकारी होते हैं? तो जो छः माप है उससे अधिक के जो तीव्रता के भूकंप है वह अत्यधिक विनाशकारी होते हैं। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितनी आयु तक अपने पद पर बने रह सकते हैं? तो पैंसठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर बने रह सकते हैं सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश। नेक्स्ट है, लॉर्ड डलहौजी की व्यवगत सिद्धांत के द्वारा किस राज्य को सबसे पहले हस्तगत किया गया था? तो सतारा राज्य को किया गया था। नेक्स्ट है, अंबेडकर जयंती कब मनाई जाती है? तो 14 अप्रैल को मनाई जाती है प्रत्येक साल अम्बे अंबेडकर जयंती के रूप में। क्वेश्चन है, चिलगोजा किस प्रजाति के बीज से प्राप्त होता है? तो पाइन प्रजाति के बीज से प्राप्त होता है चिलगोजा। नेक्स्ट है, अंतः सागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्र लहरों को क्या कहा जाता है? तो इन्हें सुनामी कहा जाता है। नेक्स्ट है, रेडियो का आविष्कारक कौन है? तो मार्कोनी है, जो कि रेडियो के आविष्कारक है। नेक्स्ट है, कांग्रेस नेता जो लगातार छह वर्षों तक कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर रहे कौन थे? तो अबुल कलाम आजाद थे, जो कि कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर रहे थे छह वर्षों तक। नेक्स्ट है, रिवोल्यूशन 2020 लव करप्शन एम्बिशन के लेखक कौन है? तो चेतन भगत इसके लेखक है। नेक्स्ट है, समग्र आवास योजना किस योजना का एक अंग है? तो प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना का एक अंग है समग्र आवास योजना। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय कहाँ स्थित है? तो न्यूयॉर्क के अंदर स्थित है संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान कार्यालय। नेक्स्ट है, लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो राष्ट्रपति कर सकता है लोकसभा का विघटन। नेक्स्ट है, दिगंबर और विष्णु विश्वास किस आंदोलन के नेता थे? तो ये नील आंदोलन के नेता थे। नेक्स्ट है, डिस्टेट्रेट ड्रम के लेखक कौन है? तो मनोहर मालगांवकर है, जो कि डिस्टेट ड्रम के लेखक है। क्वेश्चन है, वियाग्रा का रासायनिक नाम है तो सिल्डेनाफिल साइट्रेट है वियाग्रा का रासायनिक नाम है। नेक्स्ट है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो जेनेवा के अंदर स्थित है विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय। नेक्स्ट है, संयुक्त उपांग का संसार का सबसे बड़ा संघ कौन सा है? तो आर्थ्रोपोडा संघ है, जो कि सबसे बड़ा संघ है। नेक्स्ट है, नील विद्रोह के से संबंधित पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? तो दीनबंधु मित्र है नील दर्पण के लेखक। नेक्स्ट है, कुली के लेखक कौन है? तो मुल्क राज आनंद है कुली के लेखक। नेक्स्ट है 1950 में जयप्रकाश नारायण कौन सी योजना बनाई थी? तो सर्वोदय योजना बनाई थी जयप्रकाश नारायण ने। नेक्स्ट है, चक्कर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ये पोलो खेल से संबंधित है चक्कर शब्द। नेक्स्ट है, कौन संसद का सत्रावसान कर सकता है और संसद के सत्र को आहूत कर सकता है? तो राष्ट्रपति कर सकता है। नेक्स्ट है, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1920 ईस्वी के अंदर की गई थी अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना। नेक्स्ट है, ए पैसेज टू इंग्लैंड के लेखक कौन है? तो नीरज सी चौधरी है ए पैसेज टू इंग्लैंड के लेखक।